Hello class, welcome back बच्चों। तो बेटा लास्ट लेक्चर में हम अपना RETIREMENT CHAPTER शुरू कर चुके थे। हमने बेटा रेशोज की बात कर ली, GAINING RATIO की भी बात कर ली है बेटा, और रेशो पे बेस सब क्वेश्चन कर लिया है बेटा। तो प्यारे बच्चों आज आगे बढ़ते हैं, एक और नए कंसेप्ट की चर्चा करते हैं। बेटा कंसेप्ट जरूर लिखने में नया होगा बेटा, लेकिन बाबू क्वेश्चन करने में बिल्कुल वही पुराने क्वेश्चन है जैसे एडमिशन में करे थे। लो प्यारे बच्चों बहुत आराम से चीजों को समझते चलते हैं। तो बेटा हम बात कर रहे हैं कंसेप्ट नंबर 35 की। कंसेप्ट नंबर 35 की बात कर रहे हैं और इस कंसेप्ट की हेडिंग है treatment of goodwill. Treatment of goodwill in case of retirement, in case of retirement. तो बेटा हमें गुडविल का ट्रीटमेंट देखना है रिटायरमेंट में कैसे होता है। मेरे प्यारे बच्चों गुडविल ना दो तरीके की होती है, ये बात हम बाबू एडमिशन चैप्टर में भी कर चुके हैं। बेटा एक गुडविल जिसको आप बोलते हो एग्जिस्टिंग गुडविल या बेटा बुक गुडविल, जो बेटा एग्जिस्टिंग गुडविल है या बुक गुडविल है ऑलरेडी बेटा अपीयर है in the books of accounts. ऐसी गुडविल का हम क्या करते थे बेटा, राइट ऑफ करते थे, याद करो। ऐसी गुडविल को हम राइट ऑफ कर देते हैं बेटा बुक से। और बेटा कैसे राइट ऑफ करते थे बेटा, old partner in a old ratio. तो बेटा आज भी कोई नई बात नहीं बोल रहा बेटा, ये गुडविल एग्जिस्टिंग पार्टनर्स की है बेटा, बांट दो एग्जिस्टिंग पार्टनर्स में, ओल्ड पार्टनर में बांट दो, ओल्ड रेशो में बांट दो। तो बेटा ऐसी गुडविल कहाँ अपीयर हो, हो रही होती है बेटा, इन बुक्स ऑफ accounts. बेटा ये गुडविल एसेट साइड में दिखाई होती है बैलेंस शीट में। तो बेटा एसेट साइड में दिखा रखी है बैलेंस शीट में सारी एसेट्स डेबिट होती हैं। तो बेटा यानी कि गुडविल भी डेबिट की गई है बेटा, गुडविल डेबिट की गई है। तो बाबू इसको राइट ऑफ करना है, बुक से खत्म करना है, तो ऐसी गुडविल का क्या करो बेटा, क्रेडिट कर दो। इसको राइट ऑफ करने के लिए क्रेडिट कर दो टू गुडविल अकाउंट, ठीक है जी, क्रेडिट कर दिया। डेबिट किसको करो बेटा, ओल्ड पार्टनर्स।
सारे ओल्ड पार्टनर्स को डेबिट कर दो बेटा टू गुडविल और बेटा बांट दो ओल्ड रेशो में। Old partner debit to goodwill और बेटा बांट दो इसको ओल्ड रेशो में। तो मेरे प्यारे बच्चों, ये करते हैं हम एग्जिस्टिंग गुडविल का। और ये कोई मैं नई बात नहीं बोल रहा हूं बेटा, ये वही पुरानी बात है। अभी एक एग्जाम्पल फ्रेम करेंगे, इसको भी करके देखेंगे। लो आगे बढ़ो बेटा। और दूसरी तरीके की गुडविल कौन सी होती है मेरे प्यारे बच्चों, इसको हम बोलते हैं वैल्यूड गुडविल। Valued goodwill. अब बेटा एक पार्टनर जा रहा है, मान लो आप तीन लोगों की पार्टनरशिप फर्म थी, आज एक पार्टनर जा रहा है। बाबू समझने की कोशिश करना इस गुडविल की क्या रेलेवेंस है, क्या रेलेवेंस है। आज बेटा फर्स्ट ऑफ अप्रैल 2017 है, तीन पार्टनर ए बी और सी ने मिलकर बिजनेस शुरू करा। बेटा ये बिजनेस करते गए करते गए करते गए और ये बिजनेस इन्होंने चार साल तक करा। चार साल के बाद सी ने बोला कि मैं रिटायर होना चाहता हूं फर्म से। तो बेटा कोई दिक्कत नहीं, ए और बी ने कहा ठीक है आप रिटायर हो जाओ। लेकिन बेटा सी ने इन चार साल में बहुत सारी रेप्यूटेशन बनाकर दी है बिजनेस की। बेटा कहीं ना कहीं इस चार साल में पार्टनरशिप फर्म की कोई तो रेप्यूटेशन बनी ही होगी, बिल्कुल बनी होगी। सी ने कहा मेरा भी तो कंट्रीब्यूशन है इस रेप्यूटेशन में, मैंने भी तो दिन रात काम किया है पार्टनरशिप फर्म के लिए, आज मैं जा रहा हूं, मुझे कंपनसेशन चाहिए। क्योंकि आप क्या करोगे बाबू, आप भी तो उस रेप्यूटेशन का फायदा उठाओगे आगे आने वाले साल में। तो सी वांट्स कंपनसेशन, बेटा जो उसने रेप्यूटेशन बिल्डअप करके दिया तो उसकी कंपनसेशन चाहता है वो। तो प्यारे बच्चों देनी पड़ेगी कंपनसेशन। क्या हम नगद देंगे बेटा? बाबू इनिशियली हम नगद कुछ नहीं देंगे, हम सी की कैपिटल को बढ़ा देंगे। तो प्यारे बच्चों कैपिटल बढ़ानी है सी की, रिटायरिंग पार्टनर की, क्या करो क्रेडिट कर दो उसकी कैपिटल, और डेबिट किसको कर दो बेटा, गेनिंग पार्टनर को। सी के जाने से कहीं ना कहीं बेटा जो दो पार्टनर हैं ए और बी कुछ ना कुछ तो गेन करेंगे ही करेंगे। आप सोचो बेटा, मान लो पहले इनकी रेशो इक्वल थी और आज सी चला गया, ए और बी ने क्या कहा फ्यूचर प्रॉफिट शेयरिंग रेशो हमारी इक्वल है। तो बेटा पहले प्रॉफिट में से 33% हिस्सा मिलता था, रफली 33%। मेरे प्यारे बच्चों पहले 33% मिलता था, आज दोनों को 50-50% मिलने लगा। तो सी के जाने से क्या ए और बी आपका फायदा हो रहा है? बिल्कुल फायदा हो रहा है। तो बेटा जिन पार्टनर को जाने से फायदा हो रहा है बेटा वो सब अपनी कैपिटल कम करवाएंगे, वो सब पे करेंगे उस पार्टनर को बेटा जो जा रहा है, बेटा जो सेक्रीफाइस करके जा रहा है। तो सी ए और बी के फेवर में कुछ ना कुछ शेयर छोड़कर जा रहा है बेटा।
सी को इसलिए कंपनसेशन देनी चाहिए आपको। बाबू कौन देगा? हमेशा गेनिंग पार्टनर देंगे, GAINING RATIO में देंगे। मैं लास्ट लेक्चर में GAINING RATIO समझाते टाइम ये बात कर चुका हूं। बेटा एडमिशन के टाइम पर बाबू होता क्या था, जो पार्टनर आता था एग्जिस्टिंग पार्टनर, ओल्ड पार्टनर, उसके फेवर में सेक्रीफाइस करते थे, क्योंकि आपने प्रॉफिट का सेक्रीफाइस किया है बेटा उसके फेवर में, इस वजह से वो आपको कंपनसेशन पे करता था। आज बेटा सी सेक्रीफाइस करके जा रहा है आपके फेवर में। बाबू सी के जाने के बाद प्रॉफिट आप एंजॉय करने वाले हो सारा का सारा, तो C demanded some compensation for that, और बेटा आपको देनी पड़ेगी। तो बेटा होता क्या है, गेनिंग पार्टनर डेबिट हो जाते हैं, gaining partner debit, gaining partner account debit to retiring partner, to retiring partner as well as to sacrificing partner. बेटा मैंने स्लैश करके लिख दिया सेक्रीफाइसिंग पार्टनर। ये मैंने क्यों लिखा है इस बात को भी मैं अभी समझा देता हूं। बेटा जरूरी नहीं है रिटायरिंग पार्टनर ही कुछ ना कुछ नुकसान सह रहा हो, ऐसा हो सकता है बेटा रिटायरिंग पार्टनर के अलावा भी कोई सेक्रीफाइसिंग पार्टनर हो। ये बात समझाने के लिए मैं एक बात बोलता हूं बेटा, मान लो पहले आपकी रेशो थी three ratio one ratio one, आज सी रिटायर हुआ और ए और बी की future profit sharing ratio decide हुई फोर रेशो वन। तो मेरे प्यारे बच्चों क्या हुआ सुन लो। देखो बेटा सी गया है, जो पार्टनर चला गया उसने तो हमेशा ही नुकसान सहा है बेटा, वो तो आपके लिए सब कुछ छोड़ के जा रहा है बेटा, वो हमेशा सेक्रीफाइसिंग पार्टनर है बाबू। तो हम क्या करेंगे, रिटायरिंग पार्टनर को तो हमेशा क्रेडिट करेंगे, उसको तो कुछ ना कुछ देंगे जरूरी। बेटा एक एंगल से सोचो, पुराना share three by five that means sixty percent, नया share four by five that means eighty percent. पहले साठ परसेंट मिलता था, अब अस्सी परसेंट मिलने लगा। तो आप ही कमा रहे हो बेटा सी के जाने से, आप कमा रहे हो तो आप ही दोगे बेटा उसको कंपनसेशन। तो बेटा ए को हमने डेबिट कर दिया, गेनिंग पार्टनर को डेबिट कर दिया। What is the situation of B? बेटा पहले उसको वन फिफ्थ मिलता था, आज, आज कितना मिल रहा है? आज भी वन फिफ्थ। तो क्या उसने कुछ कमाया? कुछ भी नहीं कमाया बेटा, तो बी का कहीं नाम ही नहीं आएगा। आप यही सोचो ये सिचुएशन ऐसे होती, one ratio one ratio one, that means पहले ए को मिलता था थर्टी थ्री परसेंट, बाबू आज ए को कितना मिलता है? एटी परसेंट। कितना गेन कर रहे हो बेटा? आप गेन कर रहे हो तो सी जा रहा है, उसकी कंपनसेशन भी आप ही दोगे, आपकी कैपिटल को हम कब करेंगे। पहली बात। बी के एंगल से सोचो बेटा, पहले मिलता था वन थर्ड थर्टी थ्री परसेंट, आज कितना मिलता है? आज वन फिफ्थ ट्वेंटी परसेंट। तो बेटा आपने कुछ कमाया सी के जाने से? नहीं बेटा, बल्कि गवाया। पहले थर्टी थ्री परसेंट मिलता था, आज ट्वेंटी परसेंट मिलता है, आपने तो गवाया बेटा।
सी गया, सी तो है ही बेटा सेक्रीफाइसिंग पार्टनर, तो बेटा बी भी क्या सेक्रीफाइसिंग पार्टनर है? हाँ बाबू, बी का भी प्रॉफिट शेयर कहीं कम हो गया बेटा, यानी कि कमाने वाला कौन है? ए। बेटा ए फ्यूचर का आपका प्रॉफिट शेयरिंग रेशो 80% हो गया। फ्यूचर में आपको प्रॉफिट में हमेशा 80% मिलेगा। आपने किसको निचोड़ दिया? बी को निचोड़ दिया। सी तो चला ही गया, बी को भी दबा दिया आपने। तो बेटा आपको सी और बी दोनों को देना चाहिए। C is the retiring partner, आप उसको तो पे करोगे ही करोगे बेटा। B is also the sacrificing partner, तो बी को भी पे करना पड़ेगा। तो प्यारे बच्चों, वैल्यूड गुडविल की एंट्री क्या होती है? Gaining partner to the retiring partner या सेक्रीफाइसिंग पार्टनर। और बेटा ये किस रेशो में होती है? ये हमेशा होती है GAINING RATIO में। प्यारे बच्चों, मैं कोई अलग बात, अनोखी बात नहीं बोल रहा हूं, ऐसी सारी बातें एडमिशन में बोली गई हैं, बस वहां सेक्रीफाइसिंग रेशो के एंगल से बोली गई हैं। तो बेटा इन दोनों बातों में कोई मैंने नई बात नहीं बताई, ये सारी बात मैंने एडमिशन में की है। आज बेटा इसी पर बेस्ड क्वेश्चन करने हैं अगले आने वाले 30-40 मिनट में बेटा, सिर्फ इसी पर बेस्ड क्वेश्चन करेंगे, कोई और नया कंसेप्ट नहीं उठाएंगे। तो प्यारे बच्चों, आप मेरे साथ साथ बने हुए हो। हमने क्वेश्चन नंबर 12 तक कर लिए थे, मैंने कुछ क्वेश्चन किए थे, कुछ आपको होमवर्क दिए थे। तो बेटा स्टार्ट करेंगे विद क्वेश्चन नंबर 13। पढ़ो जी। Sunil, Shahid and David are partner sharing profit and losses in the ratio 4:3:2। Sunil, Shahid और डेविड किसी फर्म के पार्टनर हैं। Old ratio is 4:3:2। कहते हैं Shahid retire and the goodwill is valued at 72,000। बेटा शाहिद एक पार्टनर था, वो रिटायर हो गया और आज फर्म की गुडविल की वैल्यूएशन 72,000 है। Calculate Shahid share of goodwill and pass the journal entry for the goodwill. Sunil and David decided to share profit and losses in the ratio 5:3। तो मेरे पास बेटा ओल्ड रेशो भी है, न्यू रेशो भी है, और आपको पता है बेटा मैं एडमिशन में भी यही बोलता था, मुझे नई रेशो का कुछ नहीं करना होता पूरी चैप्टर में, except to calculate the gaining ratio. Admission में मुझे सेक्रीफाइसिंग रेशो चाहिए होती थी या मुझे GAINING RATIO चाहिए, अदरवाइज मुझे नई रेशो का कुछ भी नहीं करना बेटा। तो यहाँ मुझे ओल्ड रेशो भी पता है, न्यू रेशो भी पता है। Firstly calculate the gaining ratio, then बेटा हम क्या करेंगे, वैल्यूड गुडविल को gaining partner to sacrificing partner करके बांट देंगे GAINING RATIO में। लो प्यारे बच्चों, बहुत आराम से चीजों को समझने की कोशिश करो। लो जी, हम स्टार्ट कर रहे हैं बेटा अपना फर्स्ट क्वेश्चन इस कंसेप्ट पर बेस्ड। बेटा मैं अभी ये रख रहा हूं। लो क्वेश्चन नंबर 13, सुनील, शाहिद और डेविड तीन पार्टनर है बेटा, ओल्ड पीएसआर Four ratio three ratio two, new PSR five ratio three. लो जी, शाहिद रिटायर हो गया बेटा। चलो फटाफट से पहले GAINING RATIO कैलकुलेट करते हैं। GAINING RATIO फॉर्मूला क्या है बेटा GAINING RATIO का? New ratio minus old ratio, new ratio minus old ratio. चलो जी बेटा, नई रेशो है five by eight, old ratio थी फोर बाय नाइन। ये बेटा कैलकुलेट करी मैंने सुनील की। चलो जी डेविड की। बेटा शाहिद की कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है, ये गेन नहीं कर रहा, ये आपके लिए सब कुछ छोड़ के जा रहा है, ये तो सेक्रीफाइस करके जा रहा है। तो बेटा GAINING RATIO कितनी आई? Thirteen ratio eleven. बेटा GAINING RATIO कितनी आई? Thirteen ratio eleven. Sunil और डेविड दोनों गेन कर रहे हैं बेटा शाहिद के जाने से, यानी कि कुछ हिस्सा सुनील ने खा लिया और कुछ हिस्सा डेविड ने खा लिया। आप दोनों कमाओगे बेटा आगे आने वाले हर साल में आप ही में बटेगा बेटा प्रॉफिट, आपने कमाया कुछ ना कुछ शाहिद के जाने से, तो आप ही पे करोगे बेटा शाहिद को। शाहिद जा रहा है बेटा, शाहिद को कंपनसेशन दो बेटा, कंपनसेशन देने के लिए उसकी कैपिटल बढ़ा दो, to Shahid capital account, to Shahid capital account. और मेरे प्यारे बच्चों डेविड किसको करेंगे बेटा? जो कमा रहा है बाबू, सुनील और डेविड को डेबिट करेंगे। Sunil capital account debit, David's capital account debit. बेटा फॉर्मेट बनाकर जर्नल एंट्री करना, being compensation distributed to the distributed to Shahid. लो जी, जो बाबू रिटायरिंग पार्टनर है हम उसको कंपनसेशन दे रहे हैं। अब बेटा कंपनसेशन की कैलकुलेशन कैसे होती है ये समझ लो। तो बेटा क्या मैंने एंट्री यही करी, gaining partner to retiring partner? तो बेटा मैंने एंट्री यही करी, गेनिंग टू रिटायरिंग पार्टनर। बेटा आगे आने वाले क्वेश्चन में देख लेना, रिटायरिंग पार्टनर के अलावा कुछ ना कुछ पार्टनर कभी ना कभी सेक्रीफाइस करेंगे। अगर वो सेक्रीफाइस करेंगे बेटा तो मैं उनकी कैपिटल भी बढ़ा दूंगा। लो प्यारे बच्चों देखेंगे, हम जरूर देखेंगे इस चीज को। चलो जी, लो प्यारे बच्चों अब मुझे कैलकुलेशन करनी है अमाउंट की। बेटा what would be the valued goodwill? बेटा फर्म की गुडविल थी 72,000, तो बेटा रिटायरिंग पार्टनर ने कितना शेयर कमाया हुआ था उसके हिसाब से पे करो। रिटायरिंग पार्टनर शाहिद का शेयर था थ्री बाय नाइन, रिटायरिंग पार्टनर का शेयर था थ्री बाय नाइन, तो बेटा उसको थ्री बाय नाइन आपको पे करना पड़ेगा। थ्री बाय नाइन यानी कि one third, one third means twenty four thousand. Shahid को बेटा चौबीस हजार रुपए की कंपनसेशन दो, क्योंकि फर्म के गुडविल सेवेंटी टू थाउजेंड है जिसमें शाहिद का हिस्सा चौबीस हजार रुपए है, तो बेटा चौबीस हजार उसने रेप्यूटेशन बनाकर दी है आपकी, तो बेटा ये देना पड़ेगा। देगा कौन? गेनिंग पार्टनर देंगे। किस रेशो में? GAINING RATIO में। ट्वेंटी फोर थाउजेंड को थर्टीन रेशो इलेवन में बांट दो, that means Sunil देगा तेरह हजार रुपए और डेविड देगा ग्यारह हजार रुपए। तो प्यारे बच्चों कैलकुलेशन कैसे करनी है, सबसे पहले फर्म गुडविल देख लो बेटा, फर्म की गुडविल में रिटायरिंग पार्टनर का शेयर मल्टीप्लाई करके वो लिख दो, और जो भी रिटायरिंग पार्टनर का शेयर होगा उसको GAINING RATIO में बांट के खत्म करो। तो प्यारे बच्चों इतना सिंपल सा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन फिनिश भी हो गया। चलो बढ़ते हैं बेटा, इसके जैसे तो आज बहुत सारे क्वेश्चन करने हैं हमें। लो प्यारे बच्चों बढ़ते हैं एक एक करके आगे। लो बाबू मैं आज कोई नया कंसेप्ट नहीं लिखवा रहा और मैं बता देता हूं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू तक हर क्वेश्चन हो जाना चाहिए। बाबू हम स्टार्ट करते हैं अब क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। लो जी क्वेश्चन नंबर फोर्टीन करते हैं। कहते हैं P Q R S were partner in a firm sharing profit in a ratio of five ratio three ratio one ratio one. P Q R S चार पार्टनर हैं, old ratio is five three one one. बेटा ओल्ड रेशो है five ratio three ratio one ratio one, ठीक है जी। बेटा कहता है on first of January twenty one S retired from the firm, S चला गया बेटा पार्टनरशिप फर्म से। कहता है on S retirement goodwill of the firm is valued at four lakh twenty thousand, ठीक है जी अभी देखेंगे गुडविल का। कहता है न्यू पीएसआर, बेटा पी क्यू आर की आपको न्यू पीएसआर भी पता है, न्यू रेशो कितनी है बेटा पी क्यू आर की फोर रेशो थ्री रेशो थ्री। चलो मेरे प्यारे बच्चों आपको कहता है show your working working notes clearly, pass necessary journal entry for the treatment of goodwill in the books of books of the firm on S retirement. तो प्यारे बच्चों मेरे को ओल्ड पीएसआर पता है, मुझे न्यू पीएसआर पता है, मुझे वैल्यूड गुडविल पता है फोर लाख ट्वेंटी थाउजेंड। तो बेटा बांट दो GAINING RATIO में। सबसे पहला काम है बेटा GAINING RATIO निकालना, आपको भी पता है मुझे न्यू रेशो का कुछ भी नहीं करना होता। तो बेटा GAINING RATIO निकाल लो, फॉर्मूला लगाओ new ratio minus old ratio. चलो जी, तो बेटा न्यू रेशो कितनी है, पी के एंगल से बोलता हूं बेटा, पी की GAINING RATIO निकाल रहा हूं। न्यू रेशो कितनी है बेटा पी की, four by ten, old ratio is five by ten, और मेरे प्यारे बच्चों that means one by ten, और वो भी negative, that means it is not gain, it is sacrifice.
सेक्रीफाइस है ये बेटा। पहले मिलता था पांच बटा दस यानी कि पचास परसेंट प्रॉफिट, और अब मिल रहा है सिर्फ चालीस परसेंट। नया शेयर है चालीस परसेंट, पहले पचास परसेंट मिल रहा था। बेटा गेन कर रहे हो सेक्रीफाइस, बेटा क्लियर कट सेक्रीफाइस कर रहे हो। अगर ये पॉजिटिव आता that means आपने गेन किया, ये नेगेटिव आ रहा है इसका मतलब ही क्या है बेटा, आपने सेक्रीफाइस किया है। बढ़ो आगे बेटा, क्यू की बात करते हैं। नया share three by ten, old share बेटा three by ten, that means कोई सेक्रीफाइस नहीं, कोई गेन नहीं, खत्म कहानी। बढ़ो आगे बेटा, आर के एंगल से बात करो। नया शेयर थ्री बाई टेन, पुराना share one by ten, that means two by ten का गेन। तो मेरे प्यारे बच्चों गेनिंग पार्टनर हमेशा डेबिट होते हैं। तो बाबू हमने एंट्री पढ़ी है gaining partner debit to sacrificing partner to retiring partner. तो सबसे पहले क्या करूं, गेनिंग पार्टनर को डेबिट कर दो, ये गेन कर रहा है इसकी कैपिटल कम करेंगे ही करेंगे। आर्स कैपिटल अकाउंट डेबिट, बेटा रिटायरिंग पार्टनर हमेशा सेक्रीफाइसिंग पार्टनर होता है, इसको सबसे पहले क्रेडिट करो टू एस कैपिटल अकाउंट। और मेरे प्यारे बच्चों एक और पर्सन ने सेक्रीफाइस किया, बेटा जब एस गया तो पी ने भी सेक्रीफाइस किया है कुछ ना कुछ। पी का प्रॉफिट पहले पचास परसेंट था, अब चालीस परसेंट हो गया। और बेटा पूरी जिंदगी अब चालीस परसेंट ही रहेगा, नहीं पी एस आर ही चालीस परसेंट आई, फोर अपॉन टेन मतलब चालीस परसेंट। तो बेटा पहले पचास परसेंट कमाता था, पूरी जिंदगी चालीस परसेंट में गुजारा करना पड़ेगा। दस परसेंट का सेक्रीफाइस किया तो कुछ कंपनसेशन इसको भी मिलनी चाहिए, तो इसकी भी कैपिटल बढ़ जाएगी to P's capital account. Being compensation distributed to S and P. तो बेटा अब जो मैंने जर्नल एंट्री लिखी थी बिल्कुल क्लियर कट समझ में आ गई होगी। Gaining partner debit to retiring partner and to sacrificing partner. तो बेटा जो रिटायर हो रहा है वो तो हर हाल में सेक्रीफाइस करता है। बेटा ऐसा हो सकता है कोई पार्टनर रिटायर ना हो रहा हो तो सेक्रीफाइस फिर भी कर रहा हो, तो ऐसे केसेस में उसकी कैपिटल भी बढ़ानी पड़ेगी। अब बेटा बहुत आराम से अमाउंट को फिल करना। फर्म की गुडविल है फोर ट्वेंटी और मेरे प्यारे बच्चों आप देखो रिटायरिंग पार्टनर का शेयर कितना है। रिटायरिंग पार्टनर एस है बेटा, इसका शेयर है one by ten, that means forty two thousand तो इसको देने चाहिए आपको। दूसरी बात बेटा पी का सेक्रीफाइस कितना है, firm share of goodwill is four lakh twenty thousand. बेटा फर्म के गुडविल फोर ट्वेंटी और बेटा कितना सेक्रीफाइस कर रहा है पी, वन बाय टेन। तो मेरे प्यारे बच्चों ये भी वन बाय टेन है, that means forty two thousand. तो प्यारे बच्चों कितना देगा आर, एटी फोर थाउजेंड देगा फोर्टी टू थाउजेंड एस को और फोर्टी टू थाउजेंड पी को।
तो बेटा यहाँ ये क्वेश्चन भी खत्म हो जाता है। चलो जी बढ़ो आगे, कुछ मुश्किल नहीं है, यही दो एंट्री हैं। Goodwill already appeared in the books है बेटा, गुडविल राइट ऑफ कर दो। और बेटा वैल्यूड गुडविल है, एक ही एंट्री है, गेनिंग पार्टनर टू रिटायरिंग और सेक्रीफाइसिंग पार्टनर, बांट के खत्म करो। तो प्यारे बच्चों इसी पर बेस पांच सात क्वेश्चन कराने हैं मुझे बैक टू बैक, बढ़ते चलो आगे। लो जी आगे बढ़ते हैं बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। Question number 15, Aparna, Manisha and Sonia are partner sharing profit in the ratio of three ratio two ratio one. Manisha retired and goodwill of the firm is valued at one lakh eighty thousand. ठीक है जी, मनीषा रिटायर हो गई बेटा, फर्म की गुडविल वैल्यू हुई one lakh eighty thousand. Aparna and Sonia decided to share the future profit in the ratio of three ratio two. बेटा ओल्ड रेशो पता है, न्यू रेशो पता है, आपको कहता है pass the necessary journal entry. तो क्या प्रॉब्लम है बेटा, पहले जैसा ही तो पूरा क्वेश्चन है। लो जी हम बात कर रहे हैं बेटा Aparna, Manisha and Sonia. Old ratio बेटा, ओल्ड पीएसआर की बात करें तो three ratio two ratio one है, ये रिटायर हुई है बेटा मनीषा। और बेटा बोलता है न्यू पीएसआर कितना है, न्यू पीएसआर है अपर्णा और सोनिया का थ्री रेशो टू और वैल्यूड गुडविल वन एटी है। तो प्यारे बच्चों फटाफट से GAINING RATIO निकालो। GAINING RATIO फॉर्मूला क्या होता है बेटा, new ratio minus old ratio. New ratio है कितनी बेटा, सबसे पहले मैं अपर्णा के लिए कैलकुलेट कर रहा हूं। अपर्णा की बेटा नई रेशो है थ्री बाय फाइव, ठीक है जी। Old ratio is three by six. LCM ले, ले लिया है बेटा, आप भी कर लेना, ये तो आप कर ही सकते हो। चलो जी बेटा सोनिया के एंगल से सोचते हैं। सोनिया की न्यू रेशो कितनी है, two by five and the old ratio is one by six. तो बेटा GAINING RATIO कितनी आ गई, three ratio seven. Gaining ratio आ गई बेटा थ्री रेशो सेवन। मनीषा रिटायर हुई है बेटा, जिसने जिसने भी गेन किया है बेटा सब पे करेंगे। तो प्यारे बच्चों इनकी कैपिटल को डेबिट कर दो। Aparna's capital account debit, Aparna's capital account debit. बेटा Sonia's capital account also debit, Sonia's capital account also debit to बेटा जिसने भी जो भी रिटायरिंग पार्टनर है वो हमेशा सेक्रीफाइस करके जाता है, तो बेटा उसको कंपनसेशन आप दे रहे हो, तो मनीषा's कैपिटल अकाउंट।
Being compensation distributed to Manisha, being compensation given to Manisha. लो बेटा मैंने नरेशन भी लिख दी। अब बात आती है बेटा कितने पैसे देने हैं। बेटा फर्म्स गुडविल आपको दी हुई है वन लाख एटी थाउजेंड। आप मनीषा का शेयर देखो कितना है बेटा, two by six, two by six that means one third, और बेटा मतलब सिक्सटी थाउजेंड रुपीज। तो बेटा आपको मनीषा को साठ हजार रुपए देने पड़ेंगे। कौन देगा बेटा? बाबू देंगे ना गेनिंग पार्टनर, किस रेशो में? थ्री रेशो सेवन में। That means बेटा सिक्सटी थाउजेंड का अट्ठारह हजार रुपए देगा बेटा अपर्णा देगी, और फोर्टी टू थाउजेंड सोनिया देगी। तो प्यारे बच्चों यहाँ पर ये क्वेश्चन भी खत्म हो जाता है। तो हमने बैक टू बैक बेटा थ्री क्वेश्चन कर लिए हैं, आगे बढ़ते हैं। लो जी अभी तक मैंने किसी भी क्वेश्चन में बेटा एग्जिस्टिंग गुडविल नहीं देखी है। तो प्यारे बच्चों अब एक ऐसा क्वेश्चन कर देते हैं जिसमें एग्जिस्टिंग गुडविल भी हो। लो जी बाबू मेरा ख्याल क्वेश्चन नंबर 18 है हमारी बुक में, क्वेश्चन नंबर 18। बाबू 18 क्वेश्चन पढ़ते हैं। कहता है Honey, Pami and Sunny are partner sharing profit in the ratio of three ratio two ratio one. बेटा तीन पार्टनर के नाम दिए हुए हैं, ओल्ड पीएसआर 3 2 1 है। कहता है goodwill is already appearing in the books of at a value of 60,000। तो बेटा गुडविल एग्जिस्टिंग गुडविल है, बुक गुडविल है 60,000 की। ओल्ड पार्टनर ओल्ड रेशियो बेटा खत्म करना बांट कर। कहता है Pami retire and and at the time of Pami's retirement goodwill is valued at 84,000। तो बेटा वैल्यूड गुडविल बोलता है 84,000 की है। Honey and Sunny decided to share future profit in the ratio of two ratio one. बेटा ओल्ड पीएसआर पहले ही पता थी, न्यू पीएसआर दे दी टू रेशो वन। आपको कहता है record the necessary journal entry. तो प्यारे बच्चों कोई भी दिक्कत नहीं है, फटाफट से करते हैं। क्वेश्चन नंबर 18, तीन पार्टनर दिए हुए हैं बेटा, हनी, पमी एंड सनी। बेटा ओल्ड पीएसआर पता है हमारे को 3 2 1, रिटायर होने वाला पार्टनर पता है बेटा पमी, और बाबू न्यू पीएसआर हमें दी हुई है टू रेशो वन। हनी और सनी की न्यू पीएसआर है बेटा टू रेशो वन। बुक गुडविल मैं शॉर्टकट में लिख रहा हूं, आप मत लिखना। और वैल्यूड गुडविल 84,000।
लो प्यारे बच्चों, जर्नल एंट्री करनी है मेरे को। सबसे पहले बुक गुडविल को खत्म करो बेटा। Book goodwill, existing goodwill, goodwill already appeared in the books of accounts. ये कहां दिखा रखी होगी बेटा? एसेट साइड। और मुझे इसको खत्म करना है बेटा, कर दो इसकी साइड चेंज। एसेट हमेशा डेबिट होते हैं बेटा, मैंने क्रेडिट कर दिया तो मैं राइट ऑफ कर रहा हूं। किस किस में राइट ऑफ करना है बेटा? सब ओल्ड पार्टनर्स में बेटा। न्यू पार्टनर यहां पर दो हैं, हनी और सनी, क्योंकि पमी रिटायर हो गई बेटा, लेकिन ओल्ड पार्टनर तीनों हैं, तो बेटा ओल्ड पार्टनर में बांटना है, ओल्ड रेशो में बांटना है, तो बेटा तीनों में बांट दो। Honey's capital account debit, Pami's capital account also debit, Sunny's capital account also debit. Being goodwill written off. प्यारे बच्चों कितनी एग्जिस्टिंग गुडविल? 60,000 की एग्जिस्टिंग गुडविल है और मुझे खत्म करना है किस रेशो में? ओल्ड पार्टनर डेबिट कर दिया, ओल्ड रेशो में खत्म करना है। That means Honey की कैपिटल 30,000 से कम, 20,000 की पमी की और बेटा सनी की 10,000 से कम। तो प्यारे बच्चों ये हमने एंट्री खत्म करी। चलो जी वैल्यूड गुडविल। बेटा वैल्यूड गुडविल के लिए मुझे GAINING RATIO पता होनी चाहिए, तो सबसे पहले कैलकुलेट करेंगे GAINING RATIO. लो जी फॉर्मूला लगाओ, new ratio minus old ratio. बाबू नया रेशो कितना है आप देखो बेटा, हनी के एंगल से सोचो तो नया रेशो है बेटा टू बाय थ्री और बेटा old ratio three by six, ये रहा गेन। बेटा सनी के एंगल से सोचो, old ratio is one by three, sorry new ratio is one by three, old is one six. तो बेटा गेन आप इक्वल रेशो में कर रहे हो, दोनों बराबर कमा रहे हो, तो दोनों गेनिंग पार्टनर डेबिट टू बेटा रिटायरिंग पार्टनर, खत्म कहानी, कुछ भी नहीं है। Honey's capital account debit, Honey's capital account debit, Sunny's capital account also debit to बेटा जो भी रिटायरिंग पार्टनर है पमीज कैपिटल अकाउंट।
लो प्यारे बच्चों, तो हम पमी का शेयर ऑफ गुडविल कैसे निकालते हैं? बेटा वैल्यूड गुडविल जो है, फर्म की गुडविल जो है वो 84,000 की है। बेटा रिटायरिंग पार्टनर का शेयर क्या है? Two by six, that means one third, that means 28,000। तो बेटा 28,000 का शेयर है, तो बेटा 28,000 को कौन देगा? गेनिंग पार्टनर देंगे GAINING RATIO में। GAINING RATIO बेटा बिल्कुल बराबर है, तो बेटा 14,000 देगा हनी और 14,000 देगा सनी। तो प्यारे बच्चों ये क्वेश्चन भी हमारा यहाँ खत्म हो जाता है। तो हम back to back 4 question कर चुके हैं। फिफ्थ क्वेश्चन बेटा बाबू हम बात कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर 19 की, पढ़ते हैं बहुत आराम से मेरे प्यारे बच्चों। क्वेश्चन नंबर 19 कहता है A B and C are partner sharing profit in the ratio four by nine, three by nine and two by nine. A B और सी पार्टनर है किसी फर्म के, बेटा इनका ओल्ड पीएसआर है 4 3 एंड 2। कहता है B retire and his capital after making adjustment for reserve and gain profit on revaluation stand at 139200। बेटा ए बी सी तीन पार्टनर थे, कहता है बी जा रहा है और जब बी जा रहा है तो बी का सब कुछ मिला लो, कहता है सारी एडजस्टमेंट कर ली, बी की कैपिटल में रिजर्व भी दे दिए जो देने थे, जो रीवैल्यूएशन देना था सब दे दिया। और बेटा जब देखा हमने कितना बैलेंस बैठ रहा है तो बी को 1,39,200 देने थे जब बी घर जा रहा था, रिटायर हो रहा था। कहता है A and C agree to pay him 1,50,000 in full settlement of his claim. बेटा ए और सी ने एग्री करा कि हम तुझे 1.5 लाख रुपए देंगे बेटा। Record necessary journal entry for adjustment of goodwill if the new PSR is five ratio three. मेरे प्यारे बच्चों देखो बहुत सारी बातें ना यहाँ सोचने की है। जब भी घर जा रहा है बेटा, क्या उसने जो मेरे बिजनेस में कैपिटल, जो पार्टनरशिप फर्म में कैपिटल लगा रखी थी वापस देंगे? देंगे। क्या बेटा अगर कोई उसने रिजर्व कमा रख के दिया है बेटा तो क्या उसका हिस्सा देंगे? देंगे। क्या बेटा रीवैल्यूएशन का हिस्सा देंगे? देंगे। सारे ओल्ड पार्टनर को देंगे बेटा, जैसे एडमिशन में करते थे। तो बेटा बोलता है बी का हिस्सा बैठ रहा था 1,39,200, लेकिन फिर भी ए और सी ने कहा कि हम तुम्हें 1.5 लाख रुपए देते हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों आप फालतू दे क्यों रहे हो, पहले ये तो सोचो। और आपको क्वेश्चन में कहता है बेटा कि गुडविल की एंट्री कर दो, ये गुडविल कहां से आ गई? मेरे प्यारे बच्चों अब यही तो बात समझने की है। देखो ए और सी बी को बोल रहे हैं हम तुझे डेढ़ लाख रुपए देते हैं, जबकि उसके लिए ड्यू अमाउंट सिर्फ one three nine two double zero है। तो बेटा ए और सी फालतू कितना दे रहे हैं, दस हजार आठ सौ रुपए फालतू दे रहे हैं। ये बेटा ऐसे ही नहीं दे रहे, मन नहीं कर रहा उनका, ये आप कंपनसेशन फालतू दे रहे हो, that means his share of goodwill. तो बेटा आप दस हजार रुपये, दस हजार आठ सौ रुपये उसको फ्री में नहीं दे रहे बेटा, आप बेटा उसको कंपनसेशन दे रहे हो क्योंकि वो फर्म छोड़ के जा रहा है, आपके लिए कहीं ना कहीं कुछ सेक्रीफाइस करके जा रहा है, उसके जाने से ए और सी दोनों को कुछ ना कुछ फायदा हो रहा होगा, तो इसी वजह से आप उसको दस हजार आठ सौ रुपये फालतू दे रहे हो। That means it is a hidden goodwill. ये बेटा HIDDEN GOODWILL है और RETIREMENT के केस में इतना ही आसान होता है HIDDEN GOODWILL को निकालना। उसके लिए ड्यू अमाउंट थी सिर्फ one three nine two double zero और आप बेटा उसे डेढ़ लाख रुपए पे कर रहे हो, तो बेवजह पे नहीं कर रहे दस हजार आठ सौ रुपए, बेटा आप उसको कहीं ना कहीं कंपनसेशन दे रहे हो। तो बेटा अगेन एंट्री तो सेम ही होनी है, gaining partner to retiring partner. बाबू बस मुश्किल बात क्या है, GAINING RATIO निकालना, और जो बस कहने के लिए ही मुश्किल है बेटा। लो प्यारे बच्चों फटाफट से GAINING RATIO निकालते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में, और क्वेश्चन खत्म हो भी चुका बेटा। लो जी, old ratio and new ratio, old PSR बेटा एबीसी की ओल्ड पीएसआर दी हुई है four three two and new PSR between A and C is five ratio three. चलो जी कैलकुलेट करते हैं gaining ratio. Formula new P new ratio minus old ratio. सबसे पहले ए के लिए new ratio five by eight, old ratio four by nine. तो बेटा GAINING RATIO कितनी आई, थर्टीन रेशो इलेवन। और बेटा जैसे गेन कर रहे हो वैसे ही भुगतना पड़ेगा। A's capital account debit, C's capital account debit to the retiring partner, to B's capital account being compensation given to B. मेरे प्यारे बच्चों कितनी कंपनसेशन दी आपने उसको, दस हजार आठ सौ रुपए। किस रेशो में बांटेंगे बेटा, गेनिंग पार्टनर बांटेंगे GAINING RATIO में, that means thirteen ratio eleven. तो मेरे प्यारे बच्चों हम एडजस्ट करते हैं, थर्टीन रेशो इलेवन में बांटने की कोशिश करते हैं।
तो बेटा मैंने बांट दिया GAINING RATIO में, क्या मैंने बिल्कुल बिल्कुल जी मैंने बिल्कुल ठीक बांटा है बेटा। तो यहाँ हमारा क्वेश्चन नंबर 19 भी फिनिश हो जाता है। मेरे प्यारे बच्चों आपके लिए आज कुछ होमवर्क है। होमवर्क ये है, क्वेश्चन नंबर 13 से लेकर आप क्वेश्चन नंबर 22 तक करके आएंगे। मैंने 3 2 5 क्वेश्चन कर दिए हैं, 3 4 5 क्वेश्चन मैंने कर दिए हैं, 5 आपके लिए होमवर्क है जो मैंने कर दिया वो भी आप रिपीट करोगे। 10 क्वेश्चन करने में सिर्फ 10 मिनट लगेंगे और बेटा हम 22 तक पहुंच भी जाएंगे। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन 56 है इस चैप्टर में। तो प्यारे बच्चों बहुत तेजी से भाग रहे हैं हम इस चैप्टर के पीछे पीछे, तो आप ये क्वेश्चन घर से करके लाना, सिंपल क्वेश्चन है। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे बेटा एक नेक्स्ट कंसेप्ट के साथ। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं बेटा, बाय बाय।